जीवन के हर अंधेरे में रोशनी दिखाते हैं आप बंद हो जाएं जब दर्वाजे सब नए रास्ते दिखाते हैं आप सिर्फ किताबी ग्यान ही नहीं देते जीवन जीना सिखाते हैं आप जीवन जीना सिखाते हैं आप Happy Teachers Day to all my friends A very warm good afternoon Respected Teachers, I am Amita, Lecturer Biology Government Senior Scandry School Mahindra Ganj Rajpura, District Patiala I am fortunate on getting this opportunity to express my views on Teachers Day आओ सब मिलकर उन Teachers को उन गुरूं को शत्षत प्रणाम करें जिनकी वज़ा से आज हम जो हैं उनकी वज़ा से हैं कहते हैं कि शिक्षा के बिना जीवन आगे नहीं बढ़ सकता और शिक्षा हमें तभी मिल सकती हैं जब हमें शिक्षक मिले आओ आज सब मिलकर उस शिक्षक को शत्षत प्रणाम करें जिनकी वज़ा से आज हम Teachers Day celebrate कर रहे हैं आज 5th September है आज एक Great Scholar and Excellent Teacher डॉक्टर सर्वोपली राधा कृष्णन जी का जनम दिन भी है जिनोंने अपने स्टूडेंट्स को बोला कि मेरा वर्थ जे टीचर्स डे के रूप में अगर आप मनाऊगे तो मुझे सबसे ज्यादा खुशी होगी वो हमारे आजाद भारत के दूसरे राष्ट्रपती भी थे वो कहते थे कि जैसे शरीर को चलाने के लिए उर्जा की अवश्यक्ता होती है वैसे ही हमें अपने जीवन को चलाने के लिए शिक्षा की और शिक्षक की जरूरत है कहते हैं माता पिता हमें जनम देते हैं पर मातमा हमें सांसे देता है पर जीवन कैसे जीना है एक अच्छा जीवन कैसे जीना है वो हमें टीचर्ज ही सिखलाते हैं वो हमें किताबी ग्यान ही नहीं देते बलकि हमारे में moral values, social values भी कूट-कूट कर भरते हैं तो तब ही बोला गया है कि teachers they are next to God तो आओ सब मिलकर उन सभी teachers को शत शत पर नाम करें जिनकी वज़ा से आज हम इतने काबिल हुए कि जीवन के इस पत पर हम आगे बढ़ रहे हैं Personally speaking, I belong to a family where all the ladies, they were teachers My mother was a teacher, my mommy, my chachi, my thai, all were teachers and the younger generations, they were also budding teachers So, इसलिये मैं अपने आपको लखी मानती हूँ कि मैंने ये profession pursue किया और ये एक noble profession है Noble in the sense, मेरे अपने views है, शायद आप मेरे views से agree करेंगे कि teaching ही एक ऐसा profession है, जिसमें हम सोचते हैं, जिसमें हम चाहते हैं कि हमारे students हमारे से एक कदम नहीं, दस कदम नहीं, बलकि सो कदम आगे निकलें और मुझे नहीं लगता कि इसके इलावा कोई ऐसा profession है जिसमें ये thought process चलता हो, कि उसके सामने वाला जिसको वो ज्यान दे रहा है जिसको वो knowledge दे रहा है, वो उससे आगे पड़े और आज teachers की respect national level पे तो है, international level पे भी teachers day celebrate किया जाता है जो कि October में होता है, so today I am very happy, I am very proud कि I am a teacher but I am a little bit saddened also, because 23 years की service में first time ये ऐसा teachers day हम celebrate कर रहे हैं जिसमें मैं अपने student के साथ face to face interaction में नहीं हूँ हर साल हम सब teachers day celebrate करते हैं, students बहुत activities करते हैं, fun करते हैं हम energetic feel करते हैं, और ये सारी energy पूरा साल throughout the year हमें feeding करती है so इस बार ऐसा नहीं हो रहा है due to COVID pandemic but let's hope कि ये जो हमारा जो present scenario है जिससे हम गुजर रहे हैं वो जल्दी ही खतम हो जाए और हम फिर अपने student के पास वापस उसी महौल में हमारा जो teaching learning है, traditional way है उसको फिर से दुबारा से प्रापत कर लें so मैं अपने students को चाहे मैं उनके साथ physically contact में नहीं हूँ फिर बे मैं उनको अपनी blessings, अपनी support हमेशा देती रहूँगी और देती हूँ